हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल वेल्थ हेल्थ पे। यहाँ हम बात वेल्थ और हेल्थ दोनों की करते हैं। जैसा कि दोस्तों हमारी स्टार्टअप सीरीज़ चल रही है, तो ये हमारा स्टार्टअप सीरीज़ का फिफ्थ एपिसोड है, जिसमें हम बात करेंगे कैसे एक business को मोमेंटम में लाने के बाद उसमें छोटा सा चेंज करने पर बहुत ही बढ़िया इम्पैक्ट हमें मिल सकता है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें अपने business की तरफ Traffic और अटेंशन को इंक्रीज़ करना होगा। ये किसी भी तरीके से हम कर सकते हैं और इसे इंक्रीज़ करने से पहले हमें टाइम लेना होगा। किसी भी चीज़ को वर्थफुल बनाने के लिए जितना भी टाइम लगे टाइम दो, पर उसके बाद उसका फ्रूट अच्छा ही होगा। तो हमें ये बात को ध्यान में रखते हुए अपने business की तरफ Traffic को अट्रैक्ट करना है, चाहे वो सोशल मीडिया से हो और चाहे वो किसी भी अदर प्लेटफॉर्म से हो। तो दोस्तों दूसरे नंबर पे हमारे पास है इंक्रीज़ कन्वर्जन। हमें अटेंशन मिलने के बाद कौन प्रोस्पेक्टस हैं जो उसके बाद एक कस्टमर में कन्वर्ट हो रहे हैं, ये हमें हमेशा ध्यान देना होगा। ये हमारे प्रोडक्ट की स्ट्रेंथ पे भी डिपेंड करता है कि वो प्रोडक्ट इतना काबिलियत रखता है कि वो कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर सके। तो ये है हमारा दूसरा पॉइंट। तो दोस्तों तीसरे नंबर पे हमारे पास है इंक्रीज़ एवरेज सेल प्राइस। ये हम कैसे कर सकते हैं? तीन तरीकों से, अप sell करके, क्रॉस sell करके, सेल आफ्टर सेल करके। अप sell और कुछ नहीं, अपने ही कस्टमर को एडिशनल कोई और प्रोडक्ट मोर एक्सपेंसिवली बेचना, उसे अप sell कहते हैं। और क्रॉस sell, sales के बाद एक कॉम्प्लीमेंट्री प्रोडक्ट साथ में गिफ्ट एज अ दे देना अपने एग्जिस्टिंग कस्टमर को, उसे क्रॉस sell कहते हैं, ताकि वो कस्टमर का विश्वास हमारे साथ बना रहे। सेल आफ्टर सेल में दोस्तों हम स्पेशल ऑफ़र क्रिएट करते हैं, बिल्कुल ही किसी ऑफ़र के एंड होने के बाद। मान लीजिए दिवाली का ऑफ़र चल रहा है, दिवाली का ऑफ़र एंड होने के बाद ही कोई ऐसी ऑफ़र क्रिएट करना, उसे हम सेल आफ्टर सेल कहते हैं। एग्जाम्पल दोस्तों, हम अमेज़ोन की साइट पे जब बाइंग करते हैं तो बाय करने के बाद वहाँ पे मैसेज पॉपअप ज़रूर आता है कि सिमिलर प्रोडक्ट्स ये वाले हैं, और उसी के साथ मैसेज आता है उससे बढ़िया प्रोडक्ट्स का भी। तो इस तरह से हम अपनी Average Sales को भी बढ़ा सकते हैं।
तो दोस्तों, business को ग्रो करने के लिए और एक business को स्टेबली चलाने के लिए आगे हमें कुछ एक ऐसे कॉमन सी चीज़ें अपनानी होंगी जिसका हमारे business पे पब्लिकली इफ़ेक्ट पड़ेगा। जैसे कि सबसे पहले है create a hall of fame. हमें अपने एग्जिस्टिंग कस्टमर है जो हमारा, उसे एक बाहर निकाल के एक अलग सा एक्सपीरियंस देना होगा। जैसे कि हम उसे हमारे प्रोडक्ट और सर्विस का एक्सपीरियंस जान सकते हैं और उस एक्सपीरियंस को हम पब्लिकली शेयर कर सकते हैं ताकि वो दूसरे लोगों को पता लगे कि वो प्रोडक्ट और सर्विस कितनी की बेनिफिशियल है, क्या उन्हें वो लेनी चाहिए। इससे हमारे business की ग्रोथ पे काफ़ी अच्छा इफेक्ट पड़ता है। सेकेंडली दोस्तों, हम बात करेंगे adding a goods upsell offer की। हम ये सब लोग जानते हैं, जैसे ही हम कोई प्रोडक्ट बाय करते हैं तो हम बाय करने के बाद रुकते नहीं हैं, स्क्रॉल डाउन करके किसी और प्रोडक्ट की तरफ देखते हैं। यहाँ पे हमारा काम होगा एक स्ट्रॉन्ग ऑफर क्रिएट करना, जिससे कि वो कस्टमर उस चीज़ को भी बाय करे जो नीचे शो हो रही है टैब पे। इसे हम, इससे हम अपना Conversion Rate थर्टी परसेंट तक इंक्रीज़ कर सकते हैं। तीसरे नंबर पे दोस्तों, हम इनकरेज कर सकते हैं लोगों को रेफरल्स करने के लिए। हमारे प्रोडक्ट की रेफरल जितने लोगों तक जाएगी उतनी हमारे पास अटेंशन आएगी और बाद में हम Conversion Rate के साथ अपनी sales को भी इंक्रीज़ कर सकते हैं। जैसा कि हम लोगों से कह सकते हैं कि वो हमारी इस ऑफ़र को तीनों दोस्तों तक शेयर करें या हम अपने किसी फेसबुक पेज पे उस पोस्ट को डालें, जिससे कि उन्हें डिस्काउंटेड बेनिफिट हो और हमें रेफरल्स का बेनिफिट मिल सके। नंबर पे दोस्तों हमारे पास है होल्ड अ कॉन्टेस्ट। कई बार क्या होता है, कई लोग मोटिवेट होते हैं इस कॉन्टेस्ट से और गिव अवे से। इससे हमारे business को sales के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही अच्छा इफेक्ट मिलता है, क्योंकि जब ये किसी तरीके का कॉन्टेस्ट होता है तो Traffic ऑटोमेटिकली जनरेट होता है और उस Traffic को हम Conversion Rate से आराम से अपनी sales को इंक्रीज़ कर सकते हैं अगर हमारा प्रोडक्ट या सर्विस उस लेवल की है तो। दोस्तों, sales के बढ़ने के बाद हमारी बात है एक्सपेंशन की। काइंड ऑफ एक्सपेंशन ये दो टाइप्स की होती है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। हॉरिजॉन्टल एक्सपेंशन और कुछ नहीं, डिफरेंट डिफरेंट कस्टमर्स को डिफरेंट इंटरेस्ट या प्रोडक्ट्स के हिसाब से अप्रोच करना। यहाँ पे मतलब आप अलग प्रोडक्ट्स बना रहे हो, एक ही प्रोडक्ट पे फोकस नहीं कर रहे। पर वर्टिकल एक्सपेंशन में हमारे पास एक ही प्रोडक्ट है या एक ही सर्विस है, हमारे पास टीचिंग की सर्विस है, हमने टीचिंग ही करनी है, तो वो वर्टिकल एक्सपेंशन है। इससे हम गो डीप, वही सेम कस्टमर्स को, ग्रुप को हमें डिफरेंटली उनके लेवल्स को समझते हुए उन्हें चीज़ों को समझाना है। यह है वर्टिकली एक्सपेंशन। तो दोस्तों, ये दोनों लेवल्स का भी आपको business स्टार्ट करने से पहले, स्टार्ट करने के बाद समझना बहुत ही ज़रूरी है। उम्मीद है दोस्तों आपको ये हमारा स्टार्टअप सीरीज़ अच्छा लग रहा है और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें।